वीडियो शुरू करने के पहले एक सीधा सा सवाल पूछ लेता हूँ। भाई मुझे बताओ कि एक कंप्यूटर यूजर सबसे ज़्यादा कौन से फाइल टाइप में डील करता होगा? ज़रा सोचिए। सोच लिया? डोंट वरी, मैं बता देता हूँ। एक कंप्यूटर यूजर सबसे ज़्यादा pdf file टाइप में डील करता है। एग्जाम्पल के लिए बताओ, अगर आप एक स्टूडेंट हो तो भाई आपके नोट्स बनते हैं pdf फाइल में। अगर आप टीचर्स हो तो भी आप अपने बहुत सारे काम के लिए, जैसे क्वेश्चंस पेपर बनाने के लिए pdf फॉर्मेट यूज़ करते हैं। या फिर अगर आप एक कंप्यूटर ऑपरेटर हो तो भाई आपके एग्रीमेंट्स, आपके इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जब आप उसे क्लाइंट के साथ शेयर करना चाहते हैं, कलीग या बॉसेस के साथ शेयर करते हैं, तो वो ज़्यादातर pdf फॉर्मेट में होते हैं। तो ऐसे में हमें pdf फॉर्मेट में बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है। मतलब कई बार हमें pdf को Edit करना होता है, एग्जिस्टिंग कंटेंट में कुछ ऐड करना होता है। कई बार हम इस pdf को Compress करना चाहते हैं, इसकी साइज बड़ी होती है। कई बार हम pdf को word, एक्सेल, पावर पॉइंट में Convert करना चाहते हैं और कई बार हमें pdf में सिग्नेचर करना होता है और बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है। लेकिन इस सब का सोल्यूशन मैं आज बताने वाला हूँ। जी हाँ, इस प्लेटफॉर्म के जरिए आप सब कुछ फ्री में कर सकते हैं, जो कि एक ऑनलाइन फ्री प्लेटफॉर्म है pdf के ऊपर काम करने के लिए। जी हाँ, pdf को Compress करना है, Edit करना है, सब कुछ ये करता है। उसका नाम है Hipdf डॉट कॉम, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। लेकिन ये काम कैसे करेंगे ये प्रैक्टिकली अगर आप जानना चाहते हैं तो चलिए मैं स्क्रीन पे दिखाता हूँ कि भाई pdf Compress कैसे होगी। इवन इसके ऊपर ai फीचर्स भी इनेबल है, यानी कि जहाँ पे आप pdf के साथ चैट भी कर सकते हैं। कैसे ये प्रैक्टिकली जानने में इंटरेस्टेड तो पूरा वीडियो देखिए, क्योंकि बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पे सीखने मिलने वाली pdf के ऊपर काम करने के लिए। तो चलिए इंतजार किस बात का, मैं Satish आप सबका स्वागत करता हूँ, शुरू करते हैं। फाइल के ऊपर बहुत सारे काम करने तो आपको सबसे पहले आपके ब्राउजर में विजिट करना hi P D F dot com. बहुत ही सिंपल सा यू आर एल है और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दे दी है, राइट। जैसे आप विजिट करोगे ये प्लेटफॉर्म Wondershare की तरफ से आपको दिखाई दे रहा है और यहाँ पे आप इस पेज पे लैंडिंग हो जाओगे, interact with P D F smarter with A I. Now look over here, there are so many options. यहाँ पे मैं ऑल टूल्स में बाद में जाऊंगा, लेकिन फिलहाल यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले हम Compress pdf के बारे में जानेंगे। तो मैं Compress pdf पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा, मैं मेरी pdf फाइल की साइज बड़ी है, मैं इसे चूज फाइल पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे आपको एक pdf दिखाई दे रहा है जिसकी साइज है 1.09 एमबी, राइट। ये दिखाई दे रहा है एक मेरा pdf है 1.09 एमबी। जैसे मैं इसके ऊपर माउस रख रहा हूँ साइज भी आपको दिखाई दे रहा है। मैं इसे ओपन कर रहा हूँ तो जैसे मैं फाइल यहाँ पे अपलोड कर दूंगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं चूज Compress लेवल ऑप्शन आ चुका है, जिसमें हाई, मीडियम और लो लेवल आ चुका है। अब मैं क्या करूंगा, सबसे पहले मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूंगा लेवल कौन सा चाहिए मुझे। मैं हाई Compress लेता हूं तो Compress ज़्यादा होगा, लो क्वालिटी आएगी, ठीक है। मुझे file size कम करनी है, क्वालिटी लो चलेगी। अगर क्वालिटी अच्छी चाहिए तो यहाँ पे आ जाओ, आप लो में सेलेक्ट कर लो, जहाँ पे क्वालिटी अच्छी आएगी लेकिन Compress थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो मैंने हाई रखा है, Compress बटन पर क्लिक करता हूँ।
और बूम, कुछ ही सेकंड्स में यहाँ पे Compress हो चुका है, राइट। कितना टाइम लगा देखा आपने। और ये फाइल भी डाउनलोड होगी और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे साइज आ चुकी है 808 KB, मतलब वहाँ पे 1 पॉइंट है ना एम बी समथिंग था, उसको कम करके इसने 808 KB बना दिया है, राइट। एंड अगर मैं इस फाइल को ओपन करके भी देखूँ, अगर मैं इस फाइल को ओपन करके भी देखूँ तो क्वालिटी भी इसकी एज इट इज़ है, थोड़ी बहुत क्वालिटी लो होती बट इतनी भी नहीं, हम इसे अच्छे से पढ़ पा रहे हैं। तो यहाँ पे pdf को कैसे Compress करना है मैंने आपको दिखाया। अब यहाँ पे दूसरा टूल हम देखते हैं, इसमें edit pdf. मैं edit pdf पे क्लिक करूंगा, चूज फाइल पे जाऊंगा और यहाँ पे मेरी फाइल सेलेक्ट करूंगा। सपोज एग्जांपल के लिए मैंने ये फाइल सेलेक्ट कर ली यहाँ पे और इसे मैं ओपन करता हूँ। So once you select the file, look at here, you will get an editing options like यहाँ पे आप इसमें टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, ऐड इमेज कर सकते हैं, ऐड शेप कर सकते हैं, साइन कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं जो चीज़ें आपने ऐड की। तो मैं ऐड टेक्स्ट करना चाहता हूँ, मैं ऐड टेक्स्ट क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने ऐड टेक्स्ट ऐड कर दिया है। अब इस टेक्स्ट को उठा के मैं यहाँ पे रख रहा हूँ and now I am typing something like this. और इस टेक्स्ट की साइज में कम करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ से साइज भी इसकी कम कर सकता हूँ। इसको एक लाइन में रखना है तो मैं इस तरह से रख सकता हूँ। इस टेक्स्ट को जहाँ पे भी आप रखना चाहते हैं वहाँ पे रख सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे दिखाया आपको। इसके अलावा अगर आपको कोई इमेज ऐड करनी है तो ऐड इमेज भी है, ऐड शेप में जाना है, रेक्टेंगल ऐड करना है, आप यहाँ से रेक्टेंगल ऐड करके इसे यहाँ पे रख सकते हो और इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं। लुक एट दैट, राइट। तो ये बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं इस pdf editor की मदद से। Once you done with the editing, यहाँ पे सेव ऑप्शन भी दिया है, जिस सेव करके इसे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। Now let's move to the next feature. अब यहाँ पे आप pdf को word में Convert कर सकते हैं, आप pdf को एक्सेल में Convert कर सकते हैं और बहुत सारी चीजें। तो मैं फिलहाल pdf to word आपको दिखा रहा हूँ। चूज फाइल पे जाना है और उसके बाद आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं आपकी फाइल, जो फाइल मैंने दी थी यहाँ पे वही फाइल ओपन मैं कर रहा हूँ और इसे मैं word में Convert कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं Convert बटन पे क्लिक करूंगा। जैसे मैंने Convert बटन पे क्लिक किया है, वैसे कुछ ही सेकंड्स में आप देखोगे यहाँ पे 100% हो चुका है एंड फाइल डाउनलोड भी हो जाती है। मैं इसे ओपन करके भी दिखाता हूँ। Wow, interesting, and it is editable format, I can edit it. Look at here guys, because ये word में आ चुका है तो एडिटेबल, राइट। सब कुछ यहाँ पे OCR प्रॉपर हो चुका है एंड ये बहुत होशियार है, OCR इसका होशियार है, ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्नाइजेशन। इसके अलावा आप यहाँ पे ऑल टूल्स में आ जाते हो और Convert सेक्शन में आते हो तो convert to Word, JPG to PDF, Excel to PDF, PP to PDF, इतने सारे ऑप्शंस आपको देता है। मैं JPG to pdf आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने JPG to pdf ऑप्शन ले लिया है। चूज फाइल पे मैं क्लिक करता हूँ। मेरे पास एक इमेज है जो कि सर्टिफिकेट सपोज है, मैं इसे ओपन करता हूँ और इस इमेज को मैं अभी pdf में Convert कर रहा हूँ।
और कुछ ही सेकेंड में this task has been completed ये दिखाई दे रहा है सर्टिफिकेट pdf यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। वाह, इंटरेस्टिंग। चलो अब नेक्स्ट फीचर की तरफ बढ़ते हैं, जहां पे आपको टेम्पलेट्स ऑप्शन दिखाई दे रहा है। ये मैं क्लिक कर रहा हूं, जैसे मैं टेम्पलेट्स क्लिक करता हूं इस वेबसाइट के ऊपर तो आप देखेंगे यहाँ पे ढेर सारे टेम्पलेट लोड हो चुके हैं, जिसमें रिज्यूमे के टेम्पलेट आपके, आपको दिखाई दे रहे हैं। रिज्यूमे के टेम्पलेट यहाँ से आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। उसके अलावा इनवॉइस टेम्पलेट आपको मिलेंगे, I S from student, education से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड सारे टेम्पलेट्स यहाँ पे आपको मिलेंगे, जो कि आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में। ढेर सारे टेम्पलेट्स इन्होंने रेडीमेड दिए हैं। अब बढ़ते हैं इसके ai फीचर्स की ओर। भाई यहाँ पे अगर मैं आऊँगा तो chat with pdf, AI pdf summarise, AI read pdf, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस दिए इन्होंने। फिलहाल मैं chat with pdf का डेमोन्स्ट्रेशन दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने क्लिक किया, मैं चूज फाइल करूँगा और मैं यही फाइल दे देता हूँ। इस फीचर को यूज करने के लिए मुझे लॉगिन करना पड़ेगा। तो जैसे मैंने इस डॉक्यूमेंट को यहाँ पे अपलोड किया तो ये एनालाइजिंग आपको दिखाई दे रहा है और एनालाइजिंग करके यहाँ पे क्या कर रहा है, ये पूरा पूरे डॉक्यूमेंट के अंदर के कंटेंट को एनालाइज कर रहा है। तो इसके बाद आप देख सकते हैं ये डॉक्यूमेंट के अंदर के टेक्स्ट को ओसीआर करके इसने ले लिया और इसने कुछ सवाल भी दिए। So here are the three questions you might be asking. आप इसमें से कोई भी क्वेश्चंस पे क्लिक करोगे तो उस सवाल का जवाब इस pdf में से वो ला के देगा आपके लिए। And this is the AI feature guys, so you can use it, this AI feature too guys. Next feature की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट टूल की तरफ बढ़ते हैं। आई मीन टू से यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है प्रोटेक्ट pdf, जिसकी मदद से आप pdf को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं, रिडैक्ट कर सकते हैं, मतलब कुछ चीजें वाइप आउट करनी है, साइन भी कर सकते हैं pdf में। तो मैं sign pdf पे क्लिक कर देता हूँ, चूज फाइल पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे मैं pdf दोबारा सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ऐड सिग्नेचर ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है और वो पूछ रहा है आपको सिग्नेचर कैसे चाहिए, ये यहाँ पे आप नाम लिख सकते हैं। तो आपके नाम से कुछ रेडीमेड कैलीग्राफी फॉर्मेट में सिग्नेचर आ रही है, या फिर आप ड्रॉ करना चाहते हो तो आप यहाँ पे ड्रॉ भी कर सकते हैं, और आप इमेज फॉर्मेट में अपलोड करना चाहते हो तो वो भी ऑप्शन दिया है। तो मैं यहाँ पे इसे ऐड कर देता हूँ और मैंने ड्रॉ की हुई सिग्नेचर यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। मैंने एक बेसिक सी सिग्नेचर ड्रॉ की, ड्रॉ की और मैं यहाँ पे इसे रख रहा हूँ। एंड then sign button पे क्लिक करके आप इसे सेव कर सकते हैं। एंड then done guys, ये हो चुका है, राइट। उसके बाद आप इसे सेव करके डाउनलोड कर सकते हैं। सिग्नेचर के अलावा यहाँ पे pdf को अनलॉक भी कर सकते हैं और pdf को प्रोटेक्ट करना है, प्रोटेक्ट भी कर सकते हैं। तो मैं प्रोटेक्ट pdf में जाता हूँ, चूज फाइल करता हूँ और मेरी जो pdf है उसको मैं पासवर्ड लगाना चाहता हूँ। तो जैसे मैंने pdf यहाँ पे सिलेक्ट कर ली, वो पूछ रहा है पासवर्ड क्या देना है, तो मैंने यहाँ पे उसका पासवर्ड दे दिया है और उसके बाद यहाँ पे इनक्रिप्ट बटन पे क्लिक करके ये फाइल यहाँ पे लॉक हो जाएगी। तो अब नेक्स्ट टूल की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे ऑल टूल्स में आपको मिल रहा है यहाँ पे इमेज टूल, जिसमें इमेज को Compress किया जा सकता है, क्रॉप, Convert किया जा सकता है, Convert टू jpg भी होगा। तो मैं Compress इमेज पे क्लिक करता हूँ, चूज फाइल, तो आपके पास जो भी इमेज है आप यहाँ पे सिलेक्ट करके, जैसे मैंने pdf को Compress किया था वैसे ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। Compress बटन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे इमेज कन्वर्टर ऑप्शंस भी है, जिस पे क्लिक करके आप एक इमेज को कोई भी अलग फॉर्मेट में Convert कर सकते हैं। जैसे ही मेरा लोगो है, मैंने इसे सिलेक्ट कर लिया है और ये जो लोगो है पीएनजी में, मैं इसे में Convert करना चाहता हूँ तो मैं जेपीजी सेलेक्ट करूंगा और इसे मैं Convert कर सकता हूँ आसानी से। तो ये सारे फीचर्स आपको मिल रहे हैं हाई पीडीएफ डॉट कॉम पे, जिसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है और ये वीडियो में मैंने कुछ फीचर्स की झलक भी आपको दिखाई। बाकी जाकर आप इस्तेमाल करके देखो इसे प्रैक्टिकली। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करो, शेयर करो और साथ ही में चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। डिस्क्रिप्शन में लिंक जरूर चेक करना। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Bye bye.